हम सभी जानते हैं कि 14 सितंबर को हिन्दी दिवस के रूप में मनाया जाता है, लेकिन बहुत ही कम लोग हैं जो जानते हैं कि 14 सितंबर को ही हिन्दी दिवस क्यों मनाते हैं। तो आइए आज इतिहास के पन्ने पलटते हैं। भारत जैसे विशाल देश में हज़ारों बोलियाँ और सैकड़ों भाषाएँ थीं और भाषाओं को लेकर कुछ बड़े सवाल भी थे। 6 दिसंबर 1946 को आज़ाद भारत का संविधान तैयार करने के लिए संविधान सभा का गठन हुआ। संविधान में विभिन्न नियम कानूनों के अलावा नए राष्ट्र की आधिकारिक भाषा का मुद्दा अहम था। काफ़ी विचार विमर्श के बाद 14 सितंबर 1946 को संविधान सभा ने देवनागरी में लिखी हिंदी को राष्ट्र की आधिकारिक भाषा के रूप में स्वीकार किया। बाद में जवाहरलाल नेहरू ने इस ऐतिहासिक दिन के महत्व को देखते हुए हर साल 14 सितंबर को हिन्दी दिवस के रूप में मनाने का फैसला लिया। पहला आधिकारिक हिन्दी दिवस 14 सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को मनाया गया। हिंदी संवैधानिक रूप से भारत की प्रथम राष्ट्रभाषा है। विश्व में चीनी भाषा के बाद सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा हिंदी ही है। पूरी दुनिया में 80 करोड़ से ज़्यादा लोग हिंदी बोलते हैं और समझना जानते हैं।